Bigg Boss OTT season 3 winner Sana Maqbool आज हर जगह चर्चा का विषय बनी हुई हैं। बिग बॉस जीतने वाली सना मकबूल सिर्फ खुद को दीवा कहती नहीं है, बल्कि वो खुद को किसी क्वीन से कम समझती भी नहीं है। भले ही उनके रास्ते में कितनी भी मुश्किल आई हो, लेकिन उन्होंने हमेशा सभी मुश्किलों का मुस्कुराते हुए सामना किया है और उसका नतीजा आज सबके सामने है। Sana Bigg Boss OTT season 3 की विनर बन चुकी हैं। उन्होंने रणवीर शौरी और naezy को हराकर ट्रॉफी और 25 लाख रुपए की प्राइज मनी पर अपना हक जमा लिया है। ग्रैंड फिनाले में सना मकबूल और रैपर naezy के बीच कड़ी टक्कर देखने को मिली। शो में मौजूद कंटेस्टेंट्स अभी तक इस बात को लेकर सोच में हैं कि आखिर सना कैसे शो जीत गई। खासतौर पर रणवीर शौरी बिल्कुल भी इस फैसले के फेवर में नज़र नहीं आए। सना को एक्टर जीत का हकदार मानते ही नहीं हैं। उन्होंने ये भी कहा कि सना से ज़्यादा काबिल लोग उस घर में थे जो जीत सकते थे, लेकिन जिन लोगों का ये मानना है कि सना शो जीतने के काबिल नहीं थी, या फिर जो लोग ये मानते हैं कि उनका अपनी जीत को लेकर जो जज्बा था वो ख़राब था, तो उन सभी को एक्ट्रेस ने एक ही जवाब दिया है और वो है उनकी शानदार जीत और Bigg Boss OTT season 3 की चमचमाती ट्रॉफी। तो चलिए जानते हैं कि किस वजह से सना मकबूल इस शो की विनर बनी और खिताब अपने नाम किया। सना मकबूल की जीत की पहली बड़ी वजह है वो है उनका पहले दिन से खेल पर फोकस्ड। उन्होंने डंके की चोट पर ये बात सभी के सामने कई दफ़ा कही कि वो ये शो जीतने आई हैं। उन्होंने शो के होस्ट अनिल कपूर से लेकर बिग बॉस तक के साथ पंगा लिया। जब भी उनसे पूछा गया कि क्या वो जीत के लिए कुछ भी कर सकती हैं, तो उन्होंने खुलकर कहा, हाँ, एक्ट्रेस शो जीतने आई थी और जीत कर भी गई हैं। दूसरी वजह, बिग बॉस का खेल, पर्सनालिटी, सही चीज़ों पर अपनी बात रखना और सभी टास्क को खेल कर खुद को साबित करना होता है। सना मकबूल इन तीनों एग्ज़ाम में पूरी तरह से पास हुई हैं। सना ने खुलकर अपनी पर्सनालिटी सभी के सामने रखी। उन्होंने सभी टास्क परफॉर्म किए। साथ ही पूरे शो के दौरान उनकी आवाज़ हमेशा बुलंद रही। लोगों ने उन्हें काफ़ी टारगेट किया, लेकिन उन्होंने सुनी सबकी, लेकिन करे अपने मन की। इसके बाद तीसरी वजह यह है कि सना मकबूल के शो में आते ही उन पर कई तरह के आरोप लगे। सना को कंटेस्टेंट्स के साथ साथ अनिल कपूर ने भी कैलकुलेटिव सना का टैग दिया, जिसका मतलब था कि वो हर रिश्ता सोच समझ कर अपने फ़ायदे के लिए बनाती हैं। उनके घर में तीन ही दोस्त नजर आए, रैपर naezy, लवकेश कटारिया और विशाल पांडे।
जब भी वक्त आया उन्होंने अपनी दोस्ती साबित की। चौथी वजह, शो में जब सना मकबूल आई तो वो जानती थी कि रणवीर शौरी बड़े एक्टर हैं। लवकेश कटारिया की फ़ैन आर्मी का अंदाज़ा भी उन्हें शो के दौरान हो गया था। इसके बाद अरमान मलिक अपनी दोनों पत्नियों के साथ अपना सपोर्ट लेकर आए थे, लेकिन सना मकबूल फिर भी सबसे भिड़ गईं। उन्होंने किसी की भी परवाह ना करते हुए हमेशा अपने मुद्दे को उठाया। रणवीर की जगह सभी घर में इज्जत करते थे, वहीं उनकी बदतमीजी पर सना ने उन्हें फटकार भी लगाई। सना किसी के भी स्टारडम से जरा भी नहीं हिचकिचाई। पांचवी वजह ये थी कि सना मकबूल ने विशाल पांडे के शो से बाहर होने के बाद भी उनके हक में बात की। वहीं जब बात लवकेश कटारिया को बाहर करने की थी तो सना उन्हें बचाने की कोशिश करते हुए नजर आई, लेकिन फिर भी लवकेश बाहर हो गए। शो से बाहर होने के बाद सना को लवकेश कटारिया की फ़ैन आर्मी का भी सपोर्ट मिला होगा। वहीं सना टीवी की मशहूर एक्ट्रेस हैं और छोटे पर्दे के सितारे भी उन्हें काफ़ी सपोर्ट करते हैं। यही वजह है कि Sana Bigg Boss OTT season 3 की विनर बनी और आज सबके दिलों पर छा गई हैं। आपको क्या लगता है कि सना किस वजह से शो की ट्रॉफी जीती हैं? आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।